नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK revolution में, जो हमारी महत्वपूर्ण सीरीज चल रही थी टॉप previous_yr_gk की, उसके हम भाग 22 में पहुंच चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें भी हम महत्वपूर्ण 50 क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस वंश के शासकों ने मंदिर एवं मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक भूमि दान में दी थी? तो किस वंश के शासकों ने दी थी? गुप्त वंश के शासकों ने। दूसरा प्रश्न है, ध्वनि की अधिकतम गति किसमें होती है? तो ध्वनि की जो अधिकतम गति होती है वह स्टील यानी कि इस्पात में होती है। तीसरा प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक चांदी उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में सबसे ज़्यादा चांदी जहां होती है वह जगह है राजस्थान। अगला है, रामेश्वरम किस राज्य में स्थित है? तो देखिए रामेश्वरम जो है हमारा यह तमिलनाडु में स्थित है। ठीक है, अगला है, विश्व खाद्य प्रोग्राम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए वर्ल्ड फूड प्रोग्राम WPP, ठीक है, WFP world food programme, जिसका हेडक्वार्टर जो है वो रोम में स्थित है। रोम कहाँ है? इटली में स्थित है। और इसकी स्थापना हुई थी 19 दिसंबर 1961 को। ठीक है, तो विश्व खाद्य प्रोग्राम की स्थापना भी पूछ सकता है आपको। अगला क्वेश्चन है, रेपो रेट एवं रिवर्स रेपो रेट दर कौन निर्धारित करता है? तो देखिए रेपो रेट और जो रिवर्स रेपो रेट होती है इसको निर्धारित करने का कार्य करता है आरबीआई। ठीक है, रिवर्स रेपो रेट क्या होती है? जिस दर पर जो बैंक होते हैं वो आरबीआई से उधार लेते हैं। ठीक है, जो बैंक है हमारे वो आरबीआई से उधार लेंगे। और रिवर्स रेपो रेट वो होती है जिस दर पर आरबीआई बैंकों से पैसा उधार लेता है। ठीक है, एक भारी नाभिक के, ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा कि एक भारी नाभिक के दो हल्के नाभिकों में टूटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो देखिए एक भाड़ा सा नाभिक है, भारी नाभिक है, ये छोटे छोटे हल्के नाभिकों में टूट जाता है, इसी को कहते हैं नाभिकीय विखंडन। ठीक है, और इसी की दूसरी प्रोसेस यानी कि छोटे छोटे नाभिक मिलकर एक भारी नाभिक बना दे, इसको कहते हैं नाभिकीय संलयन। ठीक है, तो यही जो प्रोसेस है कि ये छोटे छोटे मिला के नाभिकीय एक ये बड़ा सा नाभिक भारी नाभिक बना देते हैं, यही सूरज की जो सूर्य है उसकी एनर्जी का स्रोत है। ठीक है, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पे हाइड्रोजन हीलियम होता है ना, दोनों आपस में मिल मिल के बहुत सारे कॉम्बिनेशन बनाते हैं, उसके बाद एनर्जी रिलीज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अकबरनामा एवं आईने अकबरी की रचना किसने करी? तो अकबरनामा जो कि अकबर की आत्मकथा है और आईने अकबरी, ठीक है, ये इसकी रचना किसने करी? अबुल फजल ने। अगला प्रश्न है, भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव कहाँ लाया जा सकता है? तो उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए केवल राज्यसभा में प्रस्ताव लाया जा सकता है, क्योंकि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है। ठीक है फ्रेंड्स, राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है, सभापति होता है, वो कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। इसीलिए उनको हटाने का प्रस्ताव या फिर उनके ऊपर जो महाभियोग लगता है उसका प्रस्ताव केवल राज्यसभा में आ सकता है। अगला है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो परमाणु बम का आविष्कार किया था ऑटो हान ने। ठीक है फ्रेंड्स, परमाणु बम जो होता है वो नाभिकीय विखंडन पर ही कार्य करता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, सांची स्तूप की खोज के कब हुई थी? तो सांची स्तूप जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, इसकी खोज 1818 में हुई थी और उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ नब्बे में से यह यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जो न्यूट्रॉन है इसकी खोज की थी जेम्स चैडविक ने। ठीक है फ्रेंड्स, और जो इलेक्ट्रॉन की खोज थी उसकी खोज की थी थॉम्सन ने। ठीक है, और जो हमारा प्रोटॉन है उसकी खोज की थी रदरफोर्ड ने। अगला क्वेश्चन है, अराकू वैली किस राज्य में स्थित है? तो अराकू वैली जो है यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती। अगला है, नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो नंद वंश का अंतिम शासक था धनानंद। ठीक है फ्रेंड्स, और इसी को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध पर मौर्य वंश की स्थापना की थी। ठीक है फ्रेंड्स, और धनानंद से एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि यह जो सिकंदर था उसका समकालीन था। कई बार पूछ लेता है कि सिकंदर के समकालीन भारतीय शासक कौन था, तो वो था धनानंद। दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस वर्ष से प्रारंभ हुआ था? तो यह उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू हुआ था और अभी हाल ही में इसका पचासवां जो अवार्ड था वो अमिताभ बच्चन को मिला है। ठीक है, तो पचासवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसको मिला है? अमिताभ बच्चन को। अगला प्रश्न है हमारा, भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? तो राष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम आयु सीमा है वह है पैंतीस वर्ष। ठीक है, अगला है लेब्राडोर क्या है? तो लेब्राडोर एक प्रकार की ठंडी जलधारा है, जैसे जो लू है जो भारत पाकिस्तान की तरफ बहती है तो यह एक गर्म जलधारा है, तो ऐसे ही जो ये लेब्राडोर है यह एक ठंडी जलधारा है। अगला है, संगीत नाटक अकेडमी की स्थापना कब हुई थी? तो संगीत नाटक अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? दिल्ली में। भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली की शुरुआत हुई थी अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष मैसूर का नाम बदलकर कर्नाटक रखा गया था? तो देखिए एक क्वेश्चन ये भी बन गया आपका कि कर्नाटक का पूर्व नाम क्या था? मैसूर, और कब इसको बदला गया था? उन्नीस सौ तिहत्तर में। अगला प्रश्न है, भ्रूण अवस्था में रक्त में आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो आरबीसी का जो निर्माण होता है भ्रूण अवस्था में वह यकृत एवं प्लीहा में होता है। ठीक है, वर्तमान में कुल कितने मौलिक अधिकार हैं? वर्तमान में हमारे छह मौलिक अधिकार हैं। पहले सात थे, लेकिन फिर संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया। अगला है, किसके सिक्कों पर बुद्ध की प्रतिमा बनी होती थी? यहाँ पर क्या होगा? तो किसके सिक्कों पर बुद्ध की प्रतिमा बनी होती थी? कनिष्क के। और भारत में सबसे पहले जो कोई प्रतिमा अगर पूजी गई थी तो वो बुद्ध की ही थी।
भारत के किस राज्य में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी? तो भारत के किस राज्य में बनी थी सबसे पहले गैर कांग्रेसी सरकार? केरल के अंदर बनी थी। ठीक है फ्रेंड्स, किस पदार्थ को काला सोना कहा जाता है? तो काला सोना कहा जाता है पेट्रोलियम को। ठीक है, जैसे हरा सोना हमने आपको बताया था ना हमारे एक वीडियो में कि हरा सोना कहा जाता है चाय को। अगला क्वेश्चन है, एक राज्यपाल अपने कृत्यों के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो जो governor होता है वह राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला थी जुनको तैबाई, जो कि 1975 में चढ़ी थी। अगर भारत की पहली महिला होगी तो वो होगी बचेंद्री पाल, जो कि उन्नीस सौ चौरासी में चढ़ी थी। ठीक है फ्रेंड्स, भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम विदेशी कौन थे? तो वो थे खान अब्दुल गफ्फार खान। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तासी में इनको भारत रत्न दिया गया। इंद्रधनुष के मध्य में कौन सा रंग होता है? तो इंद्रधनुष के मध्य में होता है हरा रंग। ठीक है फ्रेंड्स, किस रंग की वेवलेंथ सबसे अधिक होती है? तो सबसे अधिक वेवलेंथ होती है लाल की। ठीक है फ्रेंड्स, और सबसे कम बोले तो आप इसको यहाँ से याद कर सकते हो, जो वेवलेंथ वाला क्वेश्चन होते हैं आप इसमें विबग्योर को याद करें, विबग्योर। ठीक है, इंद्रधनुष के लिए भी आप याद कर सकते हो कि बीच में कौन सा रंग होता है, हरा रंग होता है। सबसे अधिक वेवलेंथ किसकी होती है? जो सबसे दूर में है, तो रेड की। सबसे कम किसकी होती है? वायलेट की। अगला है, सिरका में कौन सा अम्ल होता है? तो सिरका जो हमारा होता है विनेगर, उसमें एसिटिक एसिड होता है। रात्रि को चमकने वाली वस्तुएं क्या कहलाती हैं? तो जो वस्तुएं जो रात को चमकती हैं उन्हें खगोलीय पिंड कहते हैं। माधवपुर मेला किस राज्य में आयोजित होता है? तो माधवपुर मेला जो है यह गुजरात में लगता है। ठीक है फ्रेंड्स, गुजरात में लगता है, जो कि मिश्मी जनजाति का है। और मिश्मी जनजाति कहाँ पाई जाती है? अरुणाचल प्रदेश में। अगला है, ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभयारण्य जो है यह कर्नाटक के अंदर स्थित है। फेफड़ों के मध्य में कौन सी ग्रंथि होती है? तो फेफड़ों के मध्य में थाइमस ग्लैंड होती है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है, राष्ट्रीय होम्योपैथी संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय होम्योपैथी संस्थान जो है यह कोलकाता में स्थित है। भारत में प्रथम मदरसा की स्थापना किसने की थी? तो देखिए, मुस्लिम शिक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए भारत में मदरसे की स्थापना की गई थी वारन हेस्टिंग के द्वारा सत्रह सौ इक्यासी में कलकत्ता में। ठीक है फ्रेंड्स, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने लोगों को मनोनीत किया जा सकता है? तो बारह लोगों को मनोनीत किया जा सकता है। और यह प्रावधान किस देश के संविधान से आया है? आयरलैंड के संविधान से। किस गुप्तकालीन शासक ने कविराज की उपाधि धारण की थी? तो कविराज की उपाधि समुद्रगुप्त ने धारण की थी, जिसको भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। एथिलीन के बहुलीकरण से किस पदार्थ का निर्माण होता है? तो जो एथिलीन का पॉलीमर होता है उससे निर्माण होता है पॉलीथीन का।
अगला प्रश्न है हमारा, सूर्य के प्रकाश को संकेंद्रित करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? आप इसको वो भी बोल सकते हो जो मैग्नीफाइंग ग्लास होता है ना, तो वहाँ पर सूर्य के प्रकाश को एक साथ जमा करके फिर नीचे आग लगाई जाती है, चाहे कागज़ हो चाहे कोई भी चीज़ हो, तो उसमें कौन सा लेंस लगा होता है? अवतल लेंस लगा होता है। सिम का पूर्ण रूप क्या होता है? देखिए मोबाइल फ़ोन में सिम लगता है, सिम की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। विश्व का अपरिवर्तनीय अपरिवर्तनीय शहर किसे कहा जाता है? तो विश्व का जो कभी शहर परिवर्तित नहीं होता, अपरिवर्तनीय शहर कहा जाता है रोम को। नेशनल डिफेंस एकेडमी एनडीए का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो एनडीए का मुख्यालय स्थित है खड़कवासला में। खालसा पंथ के संस्थापक कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह जी खालसा पंथ के संस्थापक थे, जो कि सिखों के दसवें गुरु थे और गुरु तेग बहादुर जी के पुत्र थे। अगला है, कुष्ठ रोग बीमारी किसके संक्रमण से होती है? तो जो कुष्ठ रोग होता है, जो हमारे पास टिटनेस होती है, ठीक है, जो कुष्ठ रोग होता है वो किसके द्वारा होता है? जीवाणुओं के द्वारा, ठीक है। तोरा बोरा पहाड़ियाँ कहाँ पर स्थित है? तो तोरा बोरा पहाड़ियाँ जो है यह हमारी अफगानिस्तान में स्थित है। किस गैस को लाफिंग गैस भी कहा जाता है? तो लाफिंग गैस कहा जाता है नाइट्रस ऑक्साइड को, ठीक है फ्रेंड्स, एन टू ओ इसका फॉर्मूला होता है। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किस वर्ष पूरा किया गया था? तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1924 में पूर्ण किया गया था, ठीक है फ्रेंड्स, जबकि 1913 में इसका निर्माण शुरू हुआ था और इसकी ऊंचाई कितनी है? लगभग पिचासी फीट है। लेडी विलिंगटन विलिंगडन पार्क कहाँ स्थित है? तो देखिए लेडी विलिंगडन पार्क को ही लोधी गार्डन कहा जाता था पहले, ठीक है, कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। तो ये थे हमारे महत्वपूर्ण आज के 50 क्वेश्चन हमने देखे, जो हमारी सीरीज़ थी वो हम 22वां भाग हमने उसमें कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये सीरीज़ है, आप इसको जाकर देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाली है। Thank you friends.